Hello everyone, welcome to biology preparations. आज के इस वीडियो में हम Taxonomy का पार्ट 8 देखेंगे, जो है kingdom classification. इस वीडियो में पूरे लिविंग वर्ल्ड को कितने किंगडम्स में डिवाइड किया गया है वही देखेंगे। अलग अलग साइंटिस्ट के थ्रू अलग अलग kingdom classification दिया गया है, जैसे 2 किंगडम, 3 किंगडम, 4 किंगडम और 5 किंगडम क्लासिफिकेशंस दिए गए हैं। 6 kingdom classification भी दिया गया है, लेकिन सबसे मेजरली 2, 3, 4 एंड 5 की स्टडी की जाती है डिटेल में। तो इस वीडियो में हम यही सारी चीज़ें देखेंगे, किस बेस पे ये क्लासिफिकेशन किया गया है और किस ऑर्गेनिज्म को किस किंगडम में किस बेसिस पे रखा गया है। यही है इस वीडियो का पूरा थियरी पोर्शन। जैसे कि हम हमेशा करते हैं, थियरी के बाद फिर हम क्वेश्चंस का एक सेट भी सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Kingdom classification. Kingdom classification का मतलब पूरे लिविंग वर्ल्ड में, जैसे कि हम biology में पूरे लिविंग वर्ल्ड के बारे में स्टडी करते हैं, तो पूरे लिविंग वर्ल्ड को किस किस किंगडम में रखा जाए, किस किस ऑर्गेनिज्म को किस किंगडम का एक मेंबर माना जाए, इसी चीज़ को क्लियर करने के लिए अलग अलग साइंटिस्ट ने अलग अलग किंगडम्स बनाए, उनके बेसिस पे किंगडम्स का डिवीजन होता गया। तो सबसे पहले जो स्टार्ट करते हैं हम कि सबसे पहला kingdom classification किया था लिनियस ने। इन्होंने 2 kingdom classification दिया था, यानी पूरे एंटायर लिविंग वर्ल्ड को इन्होंने 2 किंगडम्स में बांटा, एक था प्लांटे और दूसरा एनिमेलिया। यानी जो भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स इनके नॉलेज में था या इन्होंने डिस्कवर किया या फिर अदर साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया और इन्हें समझ में आया, तो इनके लिए सिर्फ 2 ही किंगडम्स थे, एक था प्लांटे और दूसरा एनिमेलिया। यानी इन्होंने जो भी नॉन मोटाइल, मतलब जिसके अंदर मूवमेंट नहीं था, ऐसे ऑर्गेनिजम्स को इन्होंने प्लांटे में रख दिया और सारे मोटाइल और मूविंग ऑर्गेनिजम्स को उन्होंने एनिमल्स में रख दिया। बस यही इनके क्लासिफिकेशन का बेसिस था। 2 ही किंगडम डिसाइड किए इन्होंने। हेकल ने किया 3 kingdom classification. अब 2 किंगडम तो हो गया, एक प्लांटे और एनिमेलिया। हेकल ने क्या किया, इन 2 के बाद एक तीसरे किंगडम का भी डिवीजन किया। इन्होंने इस्टेब्लिश किया एक नया किंगडम जो था प्रोटिस्टा। अब इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है टर्म प्रोटिस्टा किसने दिया, मैंने साथ में इंक्लूड कर दिया, क्यूवियर ने दिया था टर्म प्रोटिस्टा। अब इन्होंने प्रोटिस्टा ग्रुप में उन सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को रखा जिनके पास टिश्यू नहीं थे, यानी टिश्यू लेवल का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन नहीं था, यानी उनकी जो बॉडी थी वो सेलुलर लेवल पे ही थी। ठीक है, जैसे बॉडी ऑर्गेनाइजेशन हम पढ़ते हैं तो सबसे पहले सेल, बहुत सारे सेल्स से टिश्यूज़, फिर बहुत सारे टिश्यूज़ से ऑर्गन का फॉर्मेशन, फिर बहुत सारे ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम, फिर ऑर्गन सिस्टम से पूरा ऑर्गेनिज्म। तो इन्होंने प्रोटिस्टा में उन्हीं ऑर्गेनिजम्स को रखा जिनका जो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन था वो सिर्फ और सिर्फ सेलुलर लेवल था, यानी टिश्यू का फॉर्मेशन अभी नहीं होने पाया था। तो इनका किंगडम इसी हिसाब से था, यानी एक तो इन्होंने प्लांटे में रख दिया, दूसरे एनिमलिया रख दिया। और इसमें जो कन्फ्यूजन इनको लग रहा था कि ये तो ऑर्गेनिज्म है जिसमें सिर्फ सेल्स हैं, तो इनको कहाँ रखें, तो इन्होंने एनिमलिया और प्लांटे से निकाल करके इन्होंने एक अलग किंगडम में रख दिया जो था प्रोटिस्टा। इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन ये भी है कि जो भी ऑर्गेनिजम्स, चाहे प्लांट किंगडम की बात करें या एनिमल किंगडम की बात करें, तो आपका जो प्लांट किंगडम है उसमें आपका जो टिश्यू लेवल का स्टार्टिंग होता है वो होता है आपका ब्रायोफाइटा से, यानी एल्गी। आप जो 5 क्लासेस पढ़ते हो प्लांट्स में, एल्गी, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म, इसमें से सिर्फ एल्गी ऐसी थी जिसका बॉडी ऑर्गेनाइजेशन सिर्फ सेलुलर लेवल पे था, तो इन्होंने सिर्फ एल्गी को उठा करके प्रोटिस्टा में रख दिया। ऐसे ही जब हम एनिमल किंगडम की बात करते हैं तो पूरे एनिमल किंगडम को हम फाइलम्स में डिवाइड करते हैं, पोरीफेरा से, सॉरी प्रोटोजोआ से स्टार्ट करते हुए, Protozoa, Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, ऐसे करके और लास्ट में आपका कॉर्डेटा तक जाता है। तो इसमें इन्होंने देखा कि सब तो ऐसे हैं जिसमें टिश्यू है, बट एक ऐसा ये प्रोटोजोआ ही है जिसमें सिर्फ सेलुलर लेवल है, तो इन्होंने सिर्फ प्रोटोजोआ को निकाल लिया और प्रोटिस्टा में रख दिया। इसलिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि आप ये याद रखें कि सीलेंट्रेटा फाइलम ऐसा है जहाँ से टिश्यू का ओरिजिन शुरू होता है एनिमल किंगडम में, और ब्रायोफाइटा यानी प्लांट किंगडम में ब्रायोफाइटा वो क्लास है जिसमें से टिश्यू लेवल का ओरिजिन शुरू होता है, यानी उससे नीचे के लोअर प्लांट्स जो हैं उसमें टिश्यू नहीं होता, और सीलेंट्रेटा से नीचे जो फाइलम है उसमें भी टिश्यू नहीं होता। तो ये दोनों भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से पूछे जाते हैं। चलिए अब देखते हैं 4 kingdom classification, जिसको दिया था कोपलैंड ने। इन्होंने अब एक नए किंगडम का इस्टेब्लिशमेंट किया जो था मोनिरा, यानी ऑलरेडी एनिमेलिया, प्लांटे और प्रोटिस्टा तो हो ही चुका है किंगडम। अब इन्होंने एक नया मोनिरा किंगडम लिया और फिर इन्हीं तीनों से जो पहले के बने हुए किंगडम्स थे इसी में से कुछ ऑर्गेनिजम्स को कुछ नए बेसिस पे इन्होंने निकाल के इसको रखा मोनेरा में। अब इंपॉर्टेंट है कि टर्म मोनेरा किसने दिया था, तो ये दिया था डॉगहार्टी एंड एलन ने, इनके द्वारा दिया गया था टर्म मोनेरा। अब इन्होंने मोनेरा में किन ऑर्गेनिजम्स को रखा, क्या बेस बनाया, इन्होंने सारे प्रोकैरियोट्स को, यानी वो ऑर्गेनिजम्स जिनके सेल बहुत ही प्रिमिटिव ऑर्गेनाइजेशन के थे, बहुत ही पुराने समय में जो जिन ऑर्गेनिजम्स का ओरिजिन हुआ था बहुत ही प्रिमिटिव सेल्स थे, उनका सेल स्ट्रक्चर था जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं था और आपका न्यूक्लियोलस नहीं था। तो आपने प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल सबसे स्टार्ट देखा था, तो उसी बेसिस पे इन्होंने सारे प्रोकैरियोट्स यानी प्रिमिटिव ऑर्गेनिजम्स को, जैसे bacteria, mycoplasma, blue green algae, इन सबको रख दिया इस ग्रुप में जो था मोनेरा। तो सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को इन्होंने कैसे डिवाइड किया, पहला रखा इन्होंने प्लांटे, जिनको मेटाफाइटा भी कहते हैं। मेटाफाइटा यानी कि यूकैरियोटिक प्लांट्स, यानी एडवांस्ड सेल वाले प्लांट्स। सेकेंड है एनिमेलिया या मेटाजोआ, यूकैरियोटिक एनिमल्स, यानी सारे एनिमल्स जो वेल ऑर्गेनाइज्ड और एडवांस्ड सेल के साथ होते हैं, ठीक। प्रोटिस्टा है ब्राउन अलगी, मैंने बताया था कि तो आपका ब्राउन अलगी हो गया, फंजाई भी हो गया, प्रोटोजोआ हो गया, ये इन्होंने डाल दिया प्रोटिस्टा में। और मोनेरा हो गया प्रोकैरियोट्स, यानी सारे प्रिमिटिव यूनिसेलुलर, सारे प्रिमिटिव ऑर्गेनाइजेशन वाले प्रोकैरियोट्स। तो ये आपको समझ में आ गया कोप्लांट, यानी इसमें अब जब चार हुआ, प्लांटे, एनिमेलिया, प्रोटिस्टा और मोनेरा।
नेक्स्ट है आपका 5 kingdom classification, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आज भी 5 kingdom classification के ही बेसिस पे सारी क्लासिफिकेशन हो रही है। तो RH Whittaker ने दिया था 5 kingdom classification, ये सबसे मॉडर्न क्लासिफिकेशन है। इसको जो क्लासिफिकेशन किया गया है वो 3 मेन बेसिक कैरेक्टर्स, मतलब RH Whittaker ने 3 मेन कैरेक्टर्स को बेस बनाया इस किंगडम्स को डिवाइड करने के लिए। सबसे पहला कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ सेल इन्होंने देखा, यानी सेल को देखा कि सेल कितना कॉम्प्लेक्स है, एडवांस्ड वर्जन है, मतलब वर्जन तो नहीं कहेंगे लेकिन एडवांस्ड सेल है, उसमें एडवांसमेंट आ गया है, या प्रिमिटिव टाइप का सेल है। जैसे पहले बैक्टीरियाज वगैरह में सेल होता था, आपका सेलुलर मेम्ब्रेन नहीं होता था, न्यूक्लियोलस नहीं होता था, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता था, जबकि यूकैरियोटिक सेल में ये सारी चीज़ें प्रॉपर सेल ऑर्गेनल्स हैं। और तो ये सारी चीज़ें उन्होंने देखी कि कॉम्प्लेक्स सेल कितना कॉम्प्लेक्स है। तो इस कॉम्प्लेक्सिटी के ही बेस पे प्रोकैरियोट और यूकैरियोट होता है। तो जब एक इन्होंने देखा प्रोकैरियोट है, दूसरा यूकैरियोट है, तो प्रोकैरियोट्स में इन्होंने मोनीरा को डाल दिया। मतलब एक चीज़ इन्होंने एक किंगडम क्लियर कर ली कि अब सारे ऑर्गेनिजम्स दो ग्रुप में पहले बांटे, प्रोकैरियोट में, यूकैरियोट में। यूकैरियोट को ऐसे छोड़ा क्योंकि उसको और डिवाइड करना था, और प्रोकैरियोट को में इन्होंने मोनीरा डाल दिया, एक प्रॉपर किंगडम इन्हें मिल गया मोनीरा का। दूसरा बेस इन्होंने बनाया कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स, यानी वो ऑर्गेनिज्म कितना कॉम्प्लेक्स है, एक सेल का बना हुआ है, बहुत सारे सेल का बना हुआ है, ऑर्गन लेवल है, ऑर्गेनाइजेशन कैसी है बॉडी की, सारी चीज़ें। तो इन्होंने इस बेस पे डिवाइड किया दो में, यूनिसेलुलर यानी एक सेल का बना हुआ बॉडी हो, जैसे आपका प्रोटोजोआ में होता है अमीबा और यूग्लीना और ये सब, और दूसरा हो गया मल्टी सेलुलर, जैसे हायर एनिमल्स होते हैं, हम ह्यूमन बींग्स। तो यूनिसेलुलर में इन्होंने प्रोटिस्टा डाल दिया। प्रोटिस्टा में भी ये बात ध्यान रखिएगा कि यूकैरियोटिक यानी एक सेल का तो है वो ऑर्गेनिज्म, एक सेल का तो है, लेकिन उसका सेल जो है वो एडवांस्ड है, प्रिमिटिव टाइप का नहीं है। ठीक है, तो ये दूसरा बेसिस हो गया। पहले वाले कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ सेल के बेस पे इन्हें मोनेरा मिल गया, कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स के बेस पे इन्हें अब आपका प्रोटिस्टा मिल गया। अब इन्होंने क्या किया, तीसरा बेस बनाया, न्यूट्रिशन भी चेक किया, तो ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक। अब ऑटोट्रॉफिक वो ऑर्गेनिजम्स हैं जो अपना फूड खुद से बनाते हैं, एग्जाम्पल प्लांट्स। और दूसरे होते हैं हेटेरोट्रॉफिक, यानी वो ऑटोट्रॉफ्स पे डिपेंडेंट होते हैं, अपना फूड खुद से नहीं बना सकते हैं, वो ऑटोट्रॉफ्स से ही अपना फूड का इंटेक करते हैं। तो हेटेरोट्रॉफ्स में तो आपके सारे एनिमल्स आ जाते हैं, लेकिन इसमें भी कुछ कुछ कंडीशंस हैं। देखिए एनिमेलिया यानी सारे के सारे मल्टी सेलुलर एनिमल्स हो गए आपके यूकैरियोटिक। उसके बाद प्रोटिस्टा, एक जो सबसे इंपॉर्टेंट इन्होंने एक डिवीजन किया वो ये कि सारे प्लांट्स को तो हमने मान लिया कि ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, सब प्लांट्स अपना फूड खुद बनाते हैं, लेकिन हम खुद भी स्टडी करते हैं कि बहुत सारे ऐसे प्लांट्स हैं जो अपना फूड खुद से नहीं बना सकते हैं, हेटेरोट्रॉफिक होते हैं। एग्जाम्पल में आपका फंजाई जो एक सेप्रोफाइट है, dead decaying organism, I mean decaying material पे ही ग्रो करता है, तो वो एक प्लांट होने के बावजूद भी क्लोरोफिल ना होने के नाते अपना फूड नहीं बना सकता। तो इसके लिए भी एक अलग, अब इसको एनिमल में तो डाल नहीं सकते, प्लांट है एनिमल तो बना नहीं सकते, और हेट्रोट्रॉफ भी है यानी अपना खुद फूड भी नहीं बना सकता, तो और प्लांट्स के साथ रखने के लिए ऑटोट्रॉफिक होना ज़रूरी है। तो इन्हें एक और किंगडम बनाना पड़ा जो था माइकोटा, जिसमें रखा गया फंजाई। तो इस बेसिस पे ये आपके हो गए 5 किंगडम्स, जो थे plants, animals, I mean Animalia, Protista, Monera और फिर माइकोटा या फिर फंजाई। अब चूंकि ये सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेबल किंगडम क्लासिफिकेशन है तो इसका पूरा डिटेल देख लेते हैं कि इन्होंने एनिमेलिया में किस किस ऑर्गेनिज्म को रखा, प्लांटे में, प्रोटिस्टा में, मोनेरा में और माइकोटा में। तो सबसे पहले देखते हैं एनिमेलिया। एनिमेलिया में सारे मल्टी सेलुलर एनिमल्स रखे गए। प्लांटे में इन्होंने सारे मल्टी सेलुलर प्लांट्स को रखा, जिसमें एल्गी, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और फिर एंजियोस्पर्म्स रखे गए। उसके बाद प्रोटिस्टा में इन्हें सारे यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स इन्होंने रखे, जैसे जो प्लांट्स और एनिमल्स दोनों इंक्लूडेड थे, dinoflagellates, diatoms, euglenoids, slime moulds and protozoans. अब आप कहेंगे कि प्लांटे में एल्गी क्यों रखा गया? एल्गी देखिए, कुछ क्लासेस एल्गी के अलग करके प्रोटिस्टा में रखे गए, सारी एल्गी नहीं, क्योंकि सारी एल्गी आपकी यूनिसेलुलर नहीं होती है, ठीक है। तो प्लांटे के बाद से प्लांटे में जो आपके यूनिसेलुलर थे, मैंने पहले बताया था, प्लांटे में जो यूनिसेलुलर थे उन्हें प्रोटिस्टा में रखा, और एनिमल्स में भी जो यूनिसेलुलर थे उसको उठा करके रखा गया प्रोटिस्टा में, जैसे आपका प्रोटोजोआ फाइलम, ठीक है। तो dinoflagellates, diatoms, euglenoids, slime moulds और प्रोटोजोअन्स ये आगे प्रोटिस्टा में। फोर्थ था मोनीरा, जिसमें सारे प्रोकैरियोट्स को रखा गया, eubacteria, Rickettsia, actinomycetes, blue green algae, primitive type का सेल होता है इसमें, आर्की बैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा और एकैरियोट्स। अब वायरस की भी बात करें तो वायरस भी आपका कनेक्टिंग लिंक है लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में, यानी कुछ ना कुछ कैरेक्टर उसके लिविंग वाले भी हैं, तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स के बीच में उसे भी एक किंगडम देना पड़ेगा, तो इसलिए इस केस में इन्होंने मोनिरा में डाल दिया आपका वायरस, जिसे एकैरियोट्स कहते हैं। और सबसे लास्ट में है आपका माइकोटा, जिसमें ट्रू फंजाई रखी गई, यानी सारे हेट्रोट्रॉफिक प्लांट्स। तो आपको ये सारा क्लियर समझ में आ गया होगा। और एक इसके बाद एक और किंगडम क्लासिफिकेशन है, 6 kingdom classification. ये कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि थोड़ा सा 5 kingdom classification में चेंजेस करके इसे बनाया गया। ये बस नॉलेज के लिए आप इसे जान लीजिए कि इसे किसने दिया था और इसमें क्या थोड़ा सा बदलाव किया गया, लेकिन एक्सेप्टेबल सबसे ज़्यादा 5 kingdom classification ही है। तो कार्ल वूज ने दिया था 6 kingdom classification. इन्होंने क्या किया, सारे ऑर्गेनिजम्स को सबसे पहले 3 डोमेन में बांटा, पहला आर्की, दूसरा बैक्टीरिया और तीसरा यूकैरिया। आर्की को किंगडम बनाया गया आर्की बैक्टीरिया का, और बैक्टीरिया को किंगडम मोनीरा में डाला गया। यूकैरिया को इन्होंने फिर अगेन 4 ग्रुप्स में बांटा, प्रोटिस्टा, माइकोटा, प्लांटे और एनिमेलिया। तो इस हिसाब से आपका archaebacteria, Monera, Protista, Mycota, Plantae और एनिमेलिया, ये हो गया आपके 6 किंगडम्स। अब इसमें क्या है, ये सेम 5 kingdom classification की ही तरह है, बस इसमें एक जो सेपरेट कर दिया गया है वो है आर्की बैक्टीरिया के लिए एक अलग से किंगडम। तो ये पूछा जाता है कि आर्की बैक्टीरिया को एक अलग किंगडम देने वाले कौन से साइंटिस्ट हैं, तो कार्ल वूज ने दिया था 6 kingdom classification आर्की बैक्टीरिया को एक अलग किंगडम देने के साथ में। तो ये हो गया आपका मेन जो थियोरेटिकल पोर्शन है kingdom classification का। क्या करते हैं, एक बार इसका पूरा रिव्यू कर लेते हैं जितना हमने पढ़ा है। तो 2 kingdom classification दिया लिनियस ने, प्लांटे और एनिमेलिया में डिवाइड किया 2 किंगडम। 3 kingdom classification दिया हैकल ने, प्लांटे, एनिमेलिया और प्रोटिस्टा था इनका 3 kingdom. 4 kingdom classification Copeland ने दिया, प्लांटे, एनिमेलिया, प्रोटिस्टा और मोनीरा, ये थे चारों kingdom. 5 kingdom classification RH Whittaker ने दिया, प्लांटे, एनिमेलिया, प्रोटिस्टा, मोनीरा और माइकोटा। और सबसे आखिरी में 6 kingdom classification दिया था कार्ल वूज ने, Plantae, Animalia, Protista, Monera, Mycota और आर्की बैक्टीरिया। तो ये हो गए आपके 6 किंगडम्स। तो चलिए यही था पूरा थियरी पोर्शन आपका kingdom classification का। तो चलिए अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सेट भी सॉल्व कर लेते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, 4 kingdom system of classification proposed by option 2 Copeland. In 2 kingdom system of classification Euglena is included in. Euglena connecting link है एनिमलिया और प्लांटे ग्रुप का, यूनिसेलुलर एनिमल है और क्लोरोफिल होने की वजह से खुद का ओन फूड प्रिपेयर करता है। इसको रखा गया था प्रोटिस्टा में, option 4। Next question, kingdom Monera comprises the. Kingdom Monera में सारे प्रोकैरियोट्स रखे जाते हैं, option 3 prokaryotic organisms. Whittaker is famous for option 3 5 kingdom classification. In Whittaker's 5 kingdom classification eukaryotes were assigned to. तो विटेकर ने 5 kingdom classification दिया था जिसमें से 5 में से 1 ही किंगडम ऐसा था जिसमें प्रोकैरियोट्स रखे गए थे मोनीरा में, बाकी चारों में यूकैरियोट्स रखे गए थे, प्लांटे, एनिमेलिया, माइकोटा और प्रोटिस्टा। इसे करेक्ट आंसर है option 2, only 4 of the 5 kingdoms. Whittaker placed prokaryotes and akaryotes in. तो प्रोकैरियोट्स को मोनीरा में रखा गया था, option 4। According to 4 kingdom system of Copeland the fungi belong to kingdom. तो 4 kingdom classification में फंजाई को प्रोटिस्टा में ही रखा गया था, अभी आपका माइकोटा नहीं बना था, तो ऑप्शन 1 करेक्ट है। According to Whittaker kingdom Monera includes prokaryotes and akaryotes, option 2। The separation of living beings into 5 kingdom is based on. तो 5 kingdom classification विटेकर ने जो दिया था वो दिया था complexity of cell structure, complexity of organisms body and mode of obtaining nutrition, इन तीनों बेसिस पे। इसलिए करेक्ट आंसर है option 4, all of the above.
Which of the following organisms were never included in Protista, यानी इसमें से कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो प्रोटिस्टा में कभी भी नहीं रखा गया? तो मॉसेस फंजाई में आते हैं, इनको कभी भी प्रोटिस्टा में नहीं रखा गया। Option 4। Kingdom of unicellular eukaryotes, option 2 Protista. In 5 kingdom system the main basis of classification is, तो structure of nucleus, structure of cell wall, asexual reproduction and nutrition. तो इसमें से न्यूट्रिशन को बेस बनाया गया था, और भी दो बेसिस थे लेकिन इसमें से मैच कर रहा सेकंड ऑप्शन न्यूट्रिशन। तो स्टूडेंट्स, आपको ये टॉपिक कितना समझ में आया और कितने क्वेश्चंस आपसे करेक्ट हुए, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चंस डेफिनेटली पूछे जाते हैं और आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते रहें ताकि आपके एग्जाम्स में कभी भी गलत ना हो इन सब टॉपिक से जो भी क्वेश्चंस आते हैं। और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आपको सारे वीडियोस टाइम टू टाइम मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Taxonomy का एक और वीडियो बचा है, उस पार्ट के बाद आपका पूरा Taxonomy कवर हो जाएगा। फिर हम प्लान कर रहे हैं कि जितना भी हमने वीडियोस करवाए हैं Taxonomy पे, उसके compilation में एक पूरा क्वेश्चन सेट हम लेके आएंगे जिसमें सारे वीडियोस में इंक्लूडेड क्वेश्चंस का कलेक्शन होगा, ताकि आप प्रैक्टिस करके अपने इस टॉपिक को और अच्छे से प्रिपेयर कर पाएँ। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Till then take care and good bye.